I give you my heart Hello friends, Education Baba official YouTube channel पर आपका स्वागात है Seated July 2020 की परिच्छा के लिए हम बालविकास एवं सिच्छा सास्थ से सम्बंदेद 500 मैत्वम प्रशनों की सीरीज कर रहे हैं इस सीरीज की अंतरगत यह हमारा आज पांचवा दिन है इसकी अंतरगत यह यह छटवा भाग है अगर आपको हमारी वीडियो प्रसंद आ रही हूँ तो लाइक करें और अपने मित्रों के साथ सेर अवश्य करें अगर आप हमारे इस चैनल के साथ नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करें एवं लेटास्ट नोट अपिकिशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें अगर आप डेली पीडियाप से नोट चाते हैं तो हमारे डेस्क्रिप्शन में दीएगे टेलिग्राम गुर्प को जॉइन कर सकते हैं बढ़ते हैं आज के पहले प्रिश्न की योड़ पहला प्रिश्न अपके लिए बुद्धि लब्दी और बासा संबंदी योगता में गनिष्ट संबंद होता है यहां विचार किसका है यानि किस विद्वान ने कहा कि बुद्धि लब्दी और बासा संबंदी योगता दोनों ही एक दूसरी से सह संबंद होती हैं आपके सा इर्विन ने बताया कि बुद्धी और भासा दोनों ही आपके गनिश्रम बंदित होती हैं नेक्स्ट ऑप्शन है आपके लिए निमलकत में से क्या भासादोस नहीं है पहला है द्वनी में असुद्ध उचागन होना दूसरा है आपके लिए द्वनी का अत्यन त्रतीब्र होना थर्ड़ उप्शन है आपके लिए द्वनी के प्रतिस्थापन का नहोना फूर्थ है द्वनी में पुन्डावरत्ती होना तो इसमें आपसे पूछागा कि निमलकत में से भासादोस नहीं है नहीं के लिए आप थर पॉइंट के बास दोनी के प्रतिस्थापन का नहुना बिल्कुल सही उत्तर होगा नेक्स है आपके लिए बुद्धी के बहुकारक सिद्धान्त के मुख्य समर्थक थांडाइक थे नेक्स है आपके सामने नेक्स्थ आप्षिन है व्यक्ती का बॉद्धिक विवार अनेक स्वतंतर योग्यताओं पर निरुभर करता है इन तो इन स्वतंतर योग्यताओं का अच्छे तर्शीमित होता है फूर्थ आप्सन है आपके सामने सभी प्रकार की मानसिक कारणों में दू प्रकार की मानसिक योग्यताओं की याप सकता होती है बरतां सामान ने एवं बेसेस्ट तो आपका यहां तो द्वेकारक्षदान दुआ तो बहुकारक्षदान से कोई मतलब नहीं रहा है इसका और आपका फर्स्ट ऑप्शन है इसका सही उत्तर होगा कि बुद्धी कई तत्नों का समुग होती है और प्रत्य तत्त में सोच में योगिता नहेत होती है बुद्धी के भावकारक्षदान जो थंडा एक द्वारा दिया गया उसमें नहीं बताया कि जो बुद्धी होती है वो कई तत्नों का समुग होती है और प्रत्य तत्त में विवार सम्मंदी विकारों को दूर करनेक से सम्मंदी एक योगिता अनभव अधिगम तथा वातावन सम्मंदी कारकों पर आधरत एक सम्मंदी योगिता फोर्थ है आपके सामनी पठर विकार पर आधरत सम्मंदी योगिता तो किसलाय जो सम्मंदी आपका अनभव अधिगम बातावरन तथा समन्दी कार्पमों पर सामान्योगिता फूर्थ क्वेशन का तीसरा उप्षन बिल्कुल सही है नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं एकी कच्चा कच सिच्छन का निस्पादन भिन्न भिन्न होता है निमलिक्त में से कौन सा कारण इसके लिए सरवादिक उतरदाई हो सकता है पहला पॉइंट है आपके लिए सिच्छार्थियों की बुद्धी में अंतर नेक्स्ट है सिच्छार्थियों की अविप्रेण में अंतर थड़ है सिच्छार्थियों की रुची में अंतर next यह आपके लिए सिच्चाड्यों की साज़िक सक्ति में enter तो एक ही सिच्चाड्यों में निस्पाधन बिनने पिन होता है इसका प्रमो कारण होता है आपका कि सिच्चाड्यों की बुद्धी में enter यानी option पहला इसका सही उत्तर होगा फिर्थ का fourth फास्ट बाते हैं एकली प्रिश्ण की ओर बाल के इंदर सिच्छा द्वारा निमलकित में से क्या संभव नहीं हो सकता है पहला आपके सामने बाल वनविग्यान की सहता से बच्चों के पाइट अग्रम सुधार यहां इसमें रखने वाली बात है बाल के इंदर सिच्छा में से क्या संभव नहीं हो सकता है बाल मनोविग्यान की सहता से बच्चों के पाइट करम सदार हो सकता है प्रतिक बालक पर सिच्छक द्वारा विश्यक दिया जाना चाहिए बिल्कुल शाही बात है नेक्स्ट है प्रतिक बालक पर प्रतिक रूप से द्यान नहीं दिया जाना या बाल के इंद्रित सित्वाधारा निमनिकत में से संभव नहीं हो सकता प्रतेग बालक पर प्रतेग रूप से ध्यान नहीं दिया जा सकता या गलत है Q7 थे आपका अधिगम व्यक्तिगत तता वातावन के संभनित कारकों का प्रभाब किस अवस्था तक पड़ता है आपके सामने प door पूरव बाले रवस्था शेकेंड आपके सामने बाले रवस्था किसोर्वस्था संभूर जीवन तो अधिगम मियmee व्यक्तिगत ततावातावन संया चारकों का प्रभाब आकी संपूरच जीवन पर पढ़ता है fourth option इसका सही होगा next question है लेंग स्कूल में मन मानी करने लगती है वे परिच्छा में सपर होने लगती है लेंग की बेदवाब के कारण चात्रों की मन दुशा उनका स्कूल में मन नहीं लगता या विन जाने के लिए उनका मन नहीं करता है option first इसका सही उत्तर होगा next है मान से कर रूप से पिछड़े बालक की समस्या नहीं है असपलता का बहर नहोना आजपो इसमें द्यान लगना है मान से कर रूप से पिछड़े बालक की समस्या नहीं है असपलता का बहर नहोना धीमी गती से सीखना आपके पहले point को शूड़कर तीन होई point बालक की समस्या है और आपका first point बालक की समस्या नहीं है असपलता का भाय नहों ना कि उसमें असपलता का भाय भी बेद्यमान होता है option पहला इसका सही उत्तर है next question है आपकी एक आपकी अच्छा का एक बच्चा किसी समस्या को समझने का प्रयास कर रहा है आप उस बच्चे की विशे में क्या कहेंगी यानि एक बच्चा है वो किसी समस्या को समझने का प्रयास कर रहा है तो आपका उसकी विशे में क्या विचा रहा है नेक्स्ट है आपके सामने बच्चे की बुद्धी लब्दी 70 से कम है थर्ड ओप्चन है बच्चे में बैग्यानिक सोच का विकास हो रहा है फोर्थ है बच्चे का मन पढ़ाई में लगकर इधर उधर की बातों में लग रहा है तो ओप्चन तीसरा इसका सही उत्तर होगा बच्चे में बैग्यानिक सोच का विकास हो रहा है यानि कोई बच्चा अगर किसी समस्या को समझने का प्रयास कर रहा है तो इसका बतात कर रहा है कि बच्चे में बैग्यानिक सोच का विकास हो रहा है नेक्स्ट क्षशन है सिच्छार्थियों के मुल्यंगन के लिए सामाने तहर निमंदात्मक पर्षणों का उपयोग किया जाता है इस प्रकार के पर्षणों की सबसे बड़ी खामी क्या होती है option पहला है इन प्रशनों में वस्तों निश्टा एवं सनियता की कमी होती है दूसरा है ये प्रशनों की सायता से किसी प्रकार का मुल्यंगन समभ नहीं होता है next है इन प्रशनों में कलपना सिलता का विकास होता है बिल्कुल सही बात है लेकिन इसमें प्रशनों की खामी यानि कमी कौन सी होती है तो इन प्रशनों से मैं बस्तों निश्टा एवं सनियता की कमी होती है option पहला इसका सही उत्तर होगा next question है आप एक सिच्चा की रूप में नियक्त होकर किसी बिद्ध्याले में जाती है आप सिच्चार्थियों की चमताओं को समझने के लिए निम्लगित मैं सीव के सित्र का चुनाब करेंगी पहला option है आपके सामाजी की तर्शन, दूसरा है मेडिया मनोविग्यान, तीसरा है सिच्चा समाशास्त्र, फूर्थ है सिच्चा मनोविग्यान तो जब हम बिद्याले गाएंगी सिच्च की रूप में नियुक्ट दोकर तो हम सिच्चा मनोविग्यान का और उसकी समंद्र से अर्द्यन करेंगे यानि आपका option फूर्थ इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए सतत एवं व्यापक मुल्यांकन की बारे में निमल गित्में से कौन सा गतन असत्य है पहला option है सतत और व्यापक मुल्यांकन की सतत पहलू की अंतरगत मुल्यांकन की सतत और आवदिक पहलू का ध्यान रखा जाता है इसमें हर फृतिक पहलू का ध्यान रखा जाता है या भी point आपका सही है तो इसमें आपसे पूछाई गाता निम्रगंदे कौन सागातन आ सकते है तो आपका तीसरा point इसका आ सकते है यानि इसका सही उत्तर होगा option third इसमें सिच्छार्तियों की अप्रग्दियों का मुल्यांकन अंकों के रूप में होता है next question देखिए आप next है कच्छा में अधिक से अधिक से च्छन सामिक भी का प्रयोग किया जाए third है सिच्छक बेविन प्रकार की व्याख्यान और उस्पस्चिकर्ण का प्रयोग करे fourth है कच्छा में आवधिक परीष्ण पर घ्यान दिया जाए तो आप पॉस्ट में पूछा गया है कि आप next question है आपके सामनी बालक की रूची विद्याले में बढ़ाने के लिए क्या किया जाना चाहिए यानि बच्चे की रूची को विद्याले में बढ़ाने तो उसके लिए क्या करना चाहिए पहला पॉइंट है आपके सामनी विद्याले का बातावन की विद्याले का बालक की अन्कूल किया जाना चाहिए दूसरा पॉоеंच है बालग की माता-पिता को विद्याले आनी से रूक जाना चाहिए फोर्फ है बालग की सभी सेस्चने गत्विदियों दवारा माता-पिता दवारा संपन की जानी चाहिए तो आपका first option इसका सयोत्तर होगा बालग का वातावन की विद्याले का वातावन की अनकूल किया जाना चाहिए यानि जो बालक है उसकी अनकूल अगर विद्याले का वातावन होगा तो बच्चे की विद्याले की प्रतिरुची बढ़ेगी नेक्स्ट आपके सामने जब किसी क्रिया को बार बार दोराया जाता है तो अस्वाभविक उद्धिपक भी वही क्रिया प्रितिक्रिया देने लगता है जो स्वाभविक उद्धिपक देता है यह अधिकम लिल्ग में से कौन सा सिध्धान्त है यानि अगर किसी क्रिया को बार बार दोरा जाता है तो अस्वावविक जो उद्धिपक होता है वो प्रितिक्रिया देने लगता है यानि स्वावविक उद्धिपक देता है अब इसमें यहां आपके चारों सिद्धान्तों में से किस सिद्धान्त है पहला है आपका सामनी अंत्रदश्ट्री का सिद्धान्त जानते हैं ऑप्शन दूसरा इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है आपने अपनी कच्छा के सिच्छार्थियों को पूरी कच्छा में कहीं पर बैठने के अनुमती दे देते हैं उनमें से कुछ चात समोकर बना कर पढ़ते हैं तो तक कुछ चुपचा बैठकर आपने आप आपश्चा को अबच्छा बिद्याले में समों में बच्चे पर सके उख लिया इँसलिया बच्छों का इकुरूप बनाएग बच्च बैठते हैं तो उसपम नहीं पढ़रे होते हैं उसमें कुछ बच्चे नहीं पर नहीं अववाव को ऐसा करना आपका गलत लगता है तो आप क्या करेंगे कि अववाव को सिच्छक पर बस्तु समस्या की चर्चा करनी चाहिए ओप्शन दूसरा इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट क्योशन है जब किसी किसोर में किसी बस्तु समस्या या परस्ति के लिए निजी इस्तर पर निरना लेनी की चंपता का विकास परपक होने लगता है तो इस विकास को कहते हैं पहला आपका आए परपक कोता सेकंड है संग्याद्व विकास तीसरा है आध्या अपने क सोर है जो है वह किसी बस्तू या समस्य समन्दी परिस्ति को निजी राय लिनी की या निरना चमता लिनी का चमता विकास हो गया उसमें तो आपका संग्यान को विकास को दर्चाता है ओप्शन दूसरा इसका सही उत्तर होगा next है आपकी कच्छा का एक सिचार्थी पढ़ने में बहुत तेज है और वह सातवी कच्छा में उतुई भी दसवी कच्छा के विश्यों को आसानी से समझ लेता है उसकी इस व्यक्तिक बिनता का कारण है उसका सारे विकास उसकी विशिस्त योगता उसका सम्सध इसकी जाती त तो उसकी विशिस्ट योगिता दूसरा आप्षन सही होगा, यह कोई विद्यार की सात्मी कच्छा में पड़ता है और दस्मी कच्छा के वह सवालना को कर लेता है तो यह उसकी विशिस्ट योगिता है, आप्षन दूसरा आइसका सही उत्तर होगा, नेक्स्ट समाजिकरन की प्रिया में किसी बच्चे की सामाजिक मुल्यों और सामाजिक प्रतमानों को सीखने की संभावना निर्वर करती है तो निम्ल गत्में से किस पर जो सामाजिक प्रतमानों को सीखने की संभावना निर्वर करती है आप्षन दूसरा है इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है आपके सामने समवेग का सच्छा में महत्प नहीं है सिच्चार्थियों में अध्यन के प्रतरुच्ची पैदा करने में दूसरा महत्प नहीं है इस बात का भी द्यान डखनाय में दूसरा है सिच्छार्तियों में समाज की अन्कूल बेवार करने की सहच्छिक की छमता पैदा करने में, तीसरा है आपका सिच्छार्तियों को असब्य बनाने में, और फोर्थ है सिच्छार्तियों को सिस्ट बनाने में, तो समधेगों का सिच्छा में महत्म नहीं है, आपका स सही है नेक्स्ट है सीखने में प्रिणना का इस्थान अत्यंत महत्पूर है क्योंकि इससे बालकों में व्यत्तिगत विवन्ताओं में कमी होती है नेक्स्ट है सारी विकास होता है अनुषाषन की भावना का विकास होता है सामाज गुड़ों सीमित रहते हैं तो आपका option तीसरा इसका सही है क्योंकि सीखने में प्रिणा का अत्युंद में अत्मूर रहा है और इससे अनुसराशन की भावना का विकास होता है नेक्स्ट कोशन देखिए निचली कच्चाओं में सिखन की खेल पदती का मूल रूप से आधारित है यान जो छोड़ी कच्चाओं होती है उनमें जो खेल पदती वह किस पर आधारत है मूल रूप से नम्मर पहला है आपके सामने सारिक सिच्चा कार्यकर्म की सिद्धान्त पर सेच्चिक पततियों की सिद्धान्त पर विकास इवं प्रद्दी की मनोवग्यानिक सिद्धान्तों पर या फिर आपके सामनी ओप्शन है सिच्चड की समाशास्त्री सिद्धान्तों पर तो आपका कच्छा कच्छ का प्रशासनिक वातावरन तीछरा है कच्छा कच्छ का मनोवग्यानिक वातावरन फूर्थ है आपके सामने कच्छा कच्छ का सामाजिक वातावरन यानि किसी कच्छा में सीखने का प्रवायत करने वाला महत्मूर जो गटाक होता है वो आपका कच्छा सब्सक्राइब होता है option 4 इसका सही उत्तर होगा करता है तो आपके सामने ऑप्षन है इसक यह दिस्डि सेंद कर दर्डशार्च करता जो है नेक्स्ट कॉर्शन है तो आपके सामनेということ करता है तो आपके सामने option है चार चारों में से आपका एक option सही होगा फर्स ट्रय आपके सामने साब्दिक दूसरा है व्यक्तिगत तीसरा है असाब्दिक और सामविक यानि आपके सामने अमूर्थ चित्र हैं अनेर्जी पतार्थ हैं तो यह सब आपके सभी अस आप देख बुद्धी परिशनर के अंतरगत आती हैं यानि option तीसरा इसका सही उत्तर होगा next question सिचार्थियों की आपकलन का प्रियोजन नहीं है हमें इस बात का द्यान रखना है इसमें नहीं सब्द का प्रियोग किया गया है पहला है आपकी सामनी कि सिचार्थियों को व्यक्तिकत पच्छों को जाजना सही बात है यह आपका प्रियास को धीमा गरना यह कतन इसका गलत है यानि आपका फूर्थ उप्शन इसमें सही होगा इसमें पूछा जया था सिचार्थियों के आपकलन का प्रियोजन नहीं है बाकि तीनों पॉइंट आपके विद्धार्थियों के आपकलन के प्रियोजन से सम्मंद्ध है कॉशन नमर 29 है आपका यह दे सीखने वाले में सीखने की डैस का अभाव होगा तो सीखना कठन हो जाता है अब आपको बताना है इन मैंसे क्या यद बच्चे में अविप्रेणना ततपर्ता या अविप्रत्ती यह सभी तो आपके यह सभी चारों तीनों ही मैटपून सीखने में बुमे का अदा करते हैं यानि अविप्रेणना ततपर्ता और अविप्रत्ती यानि अगर इस मैंसे किसी का भी वाब होगा तो सीखना मुश्कल है तो आपके सामने option है जो के इस मैंसे आपका option 4 इसका सभी यह सभी सही होगा आज का अंतिम प्रिश्ण के फलसरूप बालकों में होने वाली विविन प्रकार के परवर्तनों को न तो प्रत्च रूप से देखा जा सकता है और नहीं इनका मापन किया जा सकता है पहला उप्षन है आपका ब्रद्धी विकास दूसरा व्यक्तित्व और फोर्त है समायोजिर्ण तो आपका जो विकास होता है विकास की फलसरूप बालकों में जो परवर्तन होते हैं न तो उनको प्रत्च रूप से देखा जा सकता है और नहीं इनका मापन किया जा सकता है तो आपका फर्स्ट पॉइंट दूसरा इसमें विकल्प सही होगा फ्रेंट्स यह थे आज के लिए 30 मैटमों प्रेशन अगर आपको मारी वीडियो प्रसंद आई हो तो लाइक करें और अपने मित्रों के साथ सेर जरूर करें अपने मित्रों के साथ सेर जरूर को मारी वीडियो बेएक करें